शेख साधी की पुस्तक लिस्ता पहला ज्याए 23 विकान हचे रवद बर सरम चूटो पसंदी रायास्त बंदहचे डावा कुनद हुकम खुदा बंदरास्त यानि आप जो हुकम देते हैं वो न्याय संगत ही है मालिक की आग्या के सामने सेवक का उद्रन नहीं चल सकता उम्रूलैस के गुलामों में से एक गुलाम भाग गया एक आदमी उसकी पकड़ने के लिए बेजा गया वो उसे ले आया गुलाम की वजीर में दश्मनी थी वजीर ने इस गरज से कि और गुलाम ऐसा अफराद न करे उसे प्रांड दंड की आग्या दे दे गुलाम ने उम्र उज़र चल सकता है लेकिन ये दे कर कि मैंने आपके घर में परविश पाई है मैं नहीं चाहता कि कयामत की दिन मेरे खून का अफराद आप पर लगाय जागा अगर आपने गुलाम की जान लेने का ही ठान लिया है तो मुझे न्याय के अनुसार मारी है ताकि कयामत के दिन आपको जिड़ किया न सहनी पड़े बादसा ने पूछया मुझे ये काम किस तरह करना चाहिए उसने जवाब दिया मुझे वजीर को मार डालने की आगया दीजिए पिछे उसके एरस में मुझे मरवा डालिये तब आपका मुझे मरवाना ज्याय अनुसार होगा बादसा हस और उसने वजीर से पूछा कि तेरी राय में अब क्या करना चाहिए वजीर ने उत्तर दिया जगद रक्षक अपने पिता के समाधी मंदिर की पुझा समझ कर इस ते दुष्ट को चोड़ दीजिए कि जिससे मेरी जान आपत में न फासे अप्राद मेरा ही है क्योंकि मैंने महात्मों के इस वचन का खयाल नहीं किया अगर कोई सक्स मिट्टी के धेले फेकने वाले के साथ लड़ता है तो अपनी मुरुकता से अपने ही सीर को तूड़ता है जब तुम अपने शत्रू पर घोली चलाओ तब उसके निशाने से भी बचने का खयाल रखो कहाने समाधी